ओम स्री गनेश आइनमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 नवंबर बुद्वार के रास्वी फल्क के बारे में कि इहां दिन मित्वन राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफेकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथों नासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज बॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शेहुग पराप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथ साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा जिया दोस्तो कार्रे चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्रे इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल समपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेश कर सकते हैं तो आपको लाबप्रध हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं जया दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत आच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आप का मन बहुत प्रसन रहेगा दोस्तों साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड व्यवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कारे व्यवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने कर छित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजुनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारेले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कारे सपलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिशानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेतर में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सहियम रखे अनियता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तभी आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सेयोग की संभावना उत्पन हो सकती हैं एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सेयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पून रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रद्धी होगी जैदोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परंतो आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रैतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लखी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों के इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारो में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब केश दिती रहेगी विध्यारतियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथि साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे च्छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला की कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहु और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड सकता है साथ-साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ-साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ-साथ दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक नारियल लें या दोस्तो इसके बाद आप इसे एक नारियल को कुछ दक्षणा के साथ मंदिर में जाकर भगवान श्री गनेश जी को अरपित करें और विग्न हर्ता गनेश स्रوت का पाठ करें या दोस्तो ऐसा करने से बगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने जल्ले ही हैं समस्त परिशान योगह उंद करेंगे और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जीक का अशिरबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद